हलो फ्रेंड्स आजे आपड़े बनावसु गुजराती ट्रेडिस्नल मुठिया पोचा अने टेस्टी मुठिया बनावा माटे आ रिते जो तमे बनावसु तो एकदम सरस पोचा अने टेस्टी बनसे तो आ मुठिया ने टेस्टी बनावा माटे वह घर्मा आपड़े एक मसालो उमेरसु जेना थी मुठिया एकदम सरस टेस्टी बनसे कर्मा बदाने खुबज भाउसे तो तमे पण एक वार जरूर थी आज रीते बनाव जो खुबज टेस्टी बन से चालो बनावानों शरू करिये तो मुठिया बनावा माटे मिया हिया दुदी लिदी छे अडिशो ग्राम दुदी लिदी छे तेनी छाल काडी लेवानी छे तो शारी रीते छाल काडी लिदी छे हवे आ दुदीने आपणे चीनी लेवानी छे तो आ रिते आपणे दुदी ने आडी राखी ने चीनवानी छे आ रिते उभी चीनवानी नथी आ रिते आडी राखी ने दुदी चीन करिये तो एकदम सरस्त लांबू चीन थाई छे तो वच्चे नो भाग छे ते आपणे उप्योग मान नथी लेवानो तो आरी ते आपणे लाम्बू छीन लेवानू छे तेमा मसाला करिये तो एक चमची होड़ दर एड़ करिये स्वात प्रमाने नमक एड़ करिये एक चमची तानाचीरू पाउडर एड़ करिये एक चमची लाल मर्चू पाउडर एड़ करिये एक चमची तॉल एड़ करिए तॉल अंदर एड़ करवा थी खुबज सरस्वा दाउ से एक टेबल स्पून जेटला मेथी ना बारिक कापेली मेथी एड़ करी दईए एक चमची लीली कोथमीर एड़ करिए साथे एक चमची टेल एड़ करिए पदित सामगरी ने आ रिते हाथे थी मिक्स करिए जेमा दुदी तेनू पाणी छोड़ से एटले आ रिते हाथे थी चोड़ी चोड़ी ने आपड़े बद्दाज मसाला ने दुदी नी साथे मिक्स करवाना छे तेना थी मोठियानो स्वाद खुबज सरस आउ से तो फ्रेंज तम्हें जोई सको छो के दूती तेनू पाणी छोड़वानू चालू करियो छे तो आरी ते हाथे थी मसड़िये एक दम सरस मसाला बद्दाज मिक्स थाई जासे अने स्वाद खुबज सरस आउसे तो आ स्टेप बिल्कुल चुकवू नई हवे तेमा आपड़े एक चमची खांड एड़ करिये साथे वन फोर्थ टी स्पूंजेट ला बेकिंग सोडा एड़ करिये अने सोडा ने एक्टिवेट करवा माटे तेमा अड़धा लिम्बू नो रस एड़ करी दहिये फरी थी बदूज एकदम सारी रिते हाथे थी आ रिते मिक्स करिये तो फ्रेंड्स जोई सकोचो के एकदम दुदिये पाणी छोड़ी दिदू छे अने खांड अने लिम्बूना लिदे एकदम सरस दिलो एव आपड़ो बद्दोज मसालो तैयार छे साथे तेमा अपणे लोट एड करीए तो तेना मत्य त्रों टेबल स्पून जेटलो चोणा नो लूट लिदोछे साथे तेमा आपणे पुणो कभ जेटलो गऊन जाड़ो लोट आड करीए जो तमारी पासे गऊन्य़ो जाड़ो लोट नो होई तो तमे चार टेबल आपडे लोट एड करिए तो तेना माटे तरण टेबल स्पोन जेट लो च नारवो एड करी देवो लिदो छे तो जेटलो जाडो लोट चे ते लिदो छे तो जेटलो जाडो लोट चे ते लोट चे ते लोट बांधव मां आपड़े पाणी नो बिलकुल उप्योग ना थी करता 10 एड करवाथी मुठ्या एकदम सरस पोचा बन से अने जरू लागे तो फरिथी तोड़ो लोट एड करी देवो अने एकदम सरस मीडियम सोफ्ट एवो आपड़े लोट बांधवानो चे हवे एक टेबल स्पोंजेटलो तेल नाखी अने आपड़े लोट ने एकदम सारी रित बांधी लाइए तो फ्रेंट्स ए सोफ्ट पड़ नाई अने हाड पड़ नाई मीडियम सोफ्ट आपड़े रोटली नो लोट हो ए रितनो लोट सारी रिते बंधाई गयो चे अवे जेमा आपड़े मुठ्या मुखवाना चे ते डीस ने आ रिते आपड़े तेल थी ग्रि लेवाना चे तो आपड़े आज रिते बदा मुठ्या वाड़ी सु अने बे मुठ्या नी वच्चे आपड़े थोड़ी जग्या राख सु कांके मुठ्या थोड़ा फुल से तो एना माटे आटली जग्या राखी अने आपड़े मुठ्या ने मुखता जहिए तो आज रित आपड़े बदा मुठ्या वाड़ी लईए हवे में पहले तीच स्टीमर गरम करवा माटे मुखी दीदू हतू तेमा आपड़े मुठ्या ने मुखी दईए अने ढाकी अने फास्ट गेस उपर 20 मिनिट माटे मुठ्या ने थवा देवाना छे तो 20 मिनिट पछे आपड़े चेक करिये तो फ्रेंड्स तम्हें जोईसो को छोके एकदम सरस मुठ्या बनिया छे आर इते चप्पू मुठ्या माँ अपड़े लगाविये छे तो बनने बाजू थी कोरू चप्पू आवे छे एटले के मुठ्या एकदम सरस बनी गया छे तो गेसनी फ्लेम बंद करी डीस ने बार काड़ी अने थोड़ी ठंडी थवा दए दस थी 15 मिनिट चुदी ठंडू थाई पछे आपड़े ते माथी आ मुठ्या ने एक प्लेट मा लई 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 तो फ्रेंड्स एकदम सरस आपड़ा मुठ्या तयार छे तो तेनो वगार क मुठ्या में कट करी लिदा छे तो हमें तेनों आपड़े वगार करिये वगार मां एक मसालों मेर्श जेना थी मुठ्या एकदम सरस टेस्टी बन से तो वगार करवा मांटे डोट टेबल स्पुझे टलू तेल गरम करवा मुख्यू छे तेल गरम थिऊ एटले तेमां पान एड करिये एक चप्टी हींग एड करिये तो फ्रेंड्स हवे आ सिक्रेट मसालों छे गरम मसालों मुठ्या ना वगार मां एक चमची गरम मसालों एड करी देवो जेना थी मुठ्या ना स्वाद सोगणों वदी जसे तो आ वगार ने आपड़े 15 थी 20 सेकंड माटे फुट्वा लागे एटले तेमा आपड़े कट करेला मुठ्या एड करी देए और जो तमारे आमा पाउडर स्यूगर उमेर भी होई दड़ेली खांड तो आ स्टेज पर तमारे उमेरी देवी में अहिया अंदर एड करेली छे एटले हूं उपर थी नथी आड करती तो वग पोचा एवा आपड़ा गुजराती ट्रडिशनल मुठ्या बनी ने तयार छे तो तमे पन आरी ते एक वार जरूर्थी ट्राइ कर जो खुबज टेस्टी बने छे तो फ्रेंड्स आई होप के आज नी मारी रेसेपी तमने पसंदावी हसे तो वीडियो ने लाइक और शेयर कर जो चैनल पर नवा होई तो चैनल सब्सक्राइब करी साथ आप लू बेल आइकन प्रेस कर जो जे थियाव नारा दर एक नवा वीडियो ने नोटिफिकेशन मड़ती